तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए सेशन के पहले वीडियो में। जैसा कि मैं आप सभी लोगों से कम्युनिटी में पोस्ट करके पूछी थी और वोटिंग भी करवाई थी कि नए सेशन की शुरुआत किस क्लास से की जाए, क्लास टेंथ से कि क्लास ट्वेल्थ से कि ग्रेजुएशन से कि एज you please, यानी कि जैसा मेरा मन चाहे। तो आप लोगों का सबसे ज़्यादा वोट आया था क्लास ट्वेल्थ यानी कि इंटरमीडिएट पर। सो फाइनली आज से आप लोगों का स्टार्ट हो रहा है क्लास ट्वेल्थ का नया सेशन, जो कि 2023 से लेकर 24 तक का है। तो जितने भी विद्यार्थी जो अभी-अभी क्लास ट्वेल्थ में आए हैं और उनका एग्ज़ाम 2024 में होने वाला है, सभी विद्यार्थी पूरे उत्साह के साथ, एकदम पूरे एक्साइटमेंट के साथ इस Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म से जुड़ जाइए और सभी स्टूडेंट को जोड़ भी दीजिए। जितना ज़्यादा हो सके आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट को पता चल जाए कि Muskaan mam is back, वापस मैं आ चुकी हूँ आप लोग की तैयारी एकदम ज़बरदस्त तरीके से करवाने के लिए। ये वाला जो सेशन होगा ना, इसके पहले वाले सेशन के मुकाबले, यानी कि अभी जो सेशन खत्म हुआ, ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट अभी एग्जाम दिए ना, तो अभी जो सेशन खत्म हुआ उसके मुकाबले ये वाला सेशन और भी ज़्यादा धुआंधार और मज़ेदार होने वाला है, क्योंकि आप लोगों को इस सेशन में लाइव क्लास भी मिलेगा, फ्री अपलोडेड वीडियो कंटेंट भी मिलेगा। मतलब अगर आप लोग चाहते हैं कि आप अपने एरिया के टॉप ऑफ the best बने तो पूरे एक्साइटमेंट के साथ Gyapan Academy के इस प्लेटफॉर्म से जुड़ जाइए और सभी के पास शेयर भी कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट जुड़ भी जाए और वो अपनी तैयारी एकदम ज़बरदस्त तरीके से करके टॉप ऑफ the best बन सके। तो जुड़ जाइए, जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कर दीजिए। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा स्टार्टिंग में ही, क्योंकि मैं पढ़ाना स्टार्ट करूँगी उसी में खो जाएंगे, उसी दुनिया में खो जाएंगे, तो पहले ही लाइक कर दीजिए। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि हम लोग लाइव क्लास में कैसे जुड़े। भाई आप लोग मेरा वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखे हुए हैं, तो एक बार ही सब्सक्राइब होता है, एक बार सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को सब्सक्रिप्शन मिल जाता है, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद से जब भी, भी लाइव क्लास होगा नोटिफिकेशन आप तक अपने आप ही पहुँच जाएगा। तो सब्सक्राइब करके रखें और जब भी, भी लाइव क्लास होगा नोटिफिकेशन आप तक जाएगा और आप लोग आसानी से बस क्लिक करके जुड़ जाना है लाइव क्लास में। तो अभी जो हम लोग उर्दू पढ़ने वाले हैं, उर्दू से ही मैं आप लोगों को स्टार्ट कर रही हूँ। क्लास ट्वेल्थ का ये जो सेशन है, सबसे पहले मैं उर्दू स्टार्ट कर दी, उसके बाद से धीरे धीरे इंग्लिश की भी हिंदी की भी तैयारी करवाई जाएगी, मतलब लगभग सभी सब्जेक्ट की तैयारी करवाई जाएगी। बस आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, इस Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म के साथ जुड़े रहना है। थोड़ा सा वीडियो अपलोड होने में लेट हो जाती है तो आप लोग इंतजार ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो जैसा कि स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का उर्दू सब्जेक्ट, तो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, कौन सा बुक पढ़ना है उर्दू का, कितने चैप्टर है, पूरा सिलेबस क्या है, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें बता दूंगी। उसके बाद से मैं आप लोगों को फर्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो चलिए करते हैं नए सेशन की शुरुआत क्लास ट्वेल्थ के नए विद्यार्थियों के साथ। तो देखिए ट्वेल्थ क्लास का जो उर्दू में 50 मार्क्स वाला जो सिस्टम था उसको लगभग लगभग ख़त्म किया जा चुका है। जो पचास मार्क्स वाला सिस्टम था ना कि आप पचास मार्क्स उर्दू ले ले रहे थे, इंग्लिश ले ले रहे थे, हिंदी ले रहे थे, अब वो सिस्टम लगभग ख़त्म किया जा चुका है। अब कॉलेज वाले ही खुद सजेस्ट कर रहे हैं कि या तो आप हंड्रेड मार्क्स उर्दू लो, नहीं तो हंड्रेड मार्क्स संस्कृत लो, नहीं तो हंड्रेड मार्क्स आप इंग्लिश ले लो। तो अब लगभग लगभग सभी जगह हंड्रेड मार्क्स उर्दू ही चल रहा है। तो अभी जो मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ ये क्लास ट्वेल्थ का हंड्रेड मार्क्स उर्दू है और सिंपली मैं इसको क्लास ट्वेल्थ का उर्दू ही बोलूँगी, ठीक है। तो क्लास ट्वेल्थ के उर्दू में आप लोगों को जो उर्दू का बुक पढ़ना है वो सिर्फ एक ही बुक पढ़ना है जिसका नाम है कहकशां। आप लोग इसका इमेज भी देख लीजिए, यही है आप लोगों का कहकशां का बुक। I hope आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, ये आप लोगों का कहकशां का बुक है उर्दू का, जो आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ में पढ़ना है। हालांकि जब आप लोग क्लास टेंथ में थे तो दो बुक आप लोग को पढ़ना था, एक दरख्शां और एक रोशनी, लेकिन इसमें क्लास ट्वेल्थ में सिर्फ एक ही बुक पढ़ना है, कहकशां का बुक। लेकिन इस बुक में टोटल चालीस चैप्टर है, याद रखिएगा। कहकशां के बुक में टोटल कितने चैप्टर? तो चालीस चैप्टर। और चालीस चैप्टर को, इन्हीं चालीस चैप्टर को तीन खंडों में बांट दिया गया है। एक है हिस्सा नस्र। हिस्सा नस्र किसे कहते हैं मैं आप लोग को टेंथ क्लास में ही बता चुकी हूँ। हिस्सा नस्र उस हिस्से, उस भाग को कहते हैं, उस खंड को कहते हैं जिसमें आम बोलचाल की तरह लिखा गया चैप्टर हो। जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं ना, अगर उस तरह लिखा जाए, जैसे कि अफसाना बातचीत की तरह लिखा जाता है, कहानी बातचीत ही तरह लिखा जाता है ना, उसी तरह है मजमून, दास्तान। तो अफसाना, मजमून, दास्तान वगैरह हिस्सा नस्र में चला जाएगा, ठीक है। यानी कि हिस्सा नस्र में उस तरह के चैप्टर को रखा जाता है जो आम बोलचाल की तरह लिखा जाए। तो हिस्सा नस्र में टोटल ग्यारह चैप्टर हैं, मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा दे रही हूँ। देखिए, हिस्सा नस्र में टोटल ग्यारह यानी कि इलेवन चैप्टर हैं। और एक है हिस्सा शायरी। दूसरा हिस्सा क्या है? हिस्सा शायरी का। हिस्सा शायरी में उस तरह के चैप्टर को रखते हैं जो शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है, जैसे कि नज़्म यानी कि कविता हो गया, गज़ल हो गया, मरसिया हो गया, जो शायरी के अंदाज़ में लिखी जाती है उसको हिस्सा शायरी के अंतर्गत रखते हैं। तो हिस्सा शायरी में टोटल सिक्सटीन यानी कि सोलह चैप्टर है। तो हिस्सा नस्र में ग्यारह और हिस्सा शायरी में सोलह, दोनों मिलाकर कितना हुआ? सत्ताईस। और बचा जो तेरह चैप्टर, तो तेरह चैप्टर मज़ीद मुताले के लिए दिया गया है। नाम से ही क्लियर है, मज़ीद मुताले यानी कि एक्स्ट्रा आप लोग को पढ़ने के लिए दिया गया है। तो तेरह चैप्टर जो है ना वो मज़ीद मुताले के लिए है। तो टोटल हिस्सा नस्र का ग्यारह, हिस्सा शायरी का सोलह और मज़ीद मुताले में तेरह, टोटल मिलाकर चालीस तो हो ही जा रहा है। तो इन चालीस चैप्टर में से हिस्सा नस्र का जो सबसे पहला चैप्टर है Nazir Ahmad ki kahani, इसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे। उसके बाद से इसका जो नेक्स्ट वीडियो होगा ना उसमें चैप्टर टू नहीं पढ़ाऊंगी, बल्कि इसी चैप्टर का क्वेश्चन आंसर करा दूंगी और ऑब्जेक्टिव करा दूंगी। यानी कि आज के इस वीडियो में जैसे ही चैप्टर वन कंप्लीट होगा तो इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें चैप्टर टू नहीं पढ़ाकर इसी चैप्टर का, चैप्टर वन का ही ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों कंप्लीट करा दूंगी। और इस तरह आप लोग का कम्प्लीटली चैप्टर वन कंप्लीट हो जाएगा पूरी तरीके से। और तब उसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें मैं आप लोगों को चैप्टर टू पढ़ाऊंगी और इसी तरह चैप्टर टू पढ़ाकर और उसका ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव होगा, फिर चैप्टर थ्री पढ़ाया जाएगा और फिर उसका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। इस तरह आप लोगों का अच्छे तरीके से चैप्टर कंप्लीट होगा, एक भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा और आप लोगों के एग्ज़ाम में एक भी क्वेश्चन आप छोड़ कर नहीं आएंगे। इस तरह अगर हर एक पॉइंट समझ जाएंगे तो क्वेश्चन आंसर के साथ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ, तो ये हर एक चीज़ आप लोगों को लेकर चलना है। तो देखिए सबसे पहला जो चैप्टर है, अब इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं, Nazir Ahmad ki kahani। ये आधा टाइटल दिया गया है इसका, इस चैप्टर का पूरा नाम, फुल टाइटल है Nazir Ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ठीक है। और इस चैप्टर के राइटर मुसन्निफ़ है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। मुसन्निफ़ को हिंदी में कहा जाता है लेखक और इंग्लिश में कहा जाता है राइटर। तो Nazir Ahmad ki kahani नाम के चैप्टर के राइटर मुसन्निफ़ कौन है? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। और ये जो चैप्टर है ये एक खाका है। अब आप लोग कहेंगे कि मैम हम लोग अफसाना जानते हैं, मजमून जानते हैं, गज़ल जानते हैं, यहाँ तक कि नज़्म भी जानते हैं, लेकिन ये खाका क्या चीज़ है? तो समझिए, ज़्यादा टफ चीज़ नहीं है, आसानी से समझ में आ जाएगा। खाका किसी इंसान की ज़िंदगी की तहरीरी तस्वीर कशी ही खाका कहलाता है। अब आप लोग कहेंगे कि हम लोगों को तो कुछ पल्ले ही नहीं पड़ा, इसका मतलब क्या? तो इसका मतलब ये कि कोई इंसान है, वो अपने पूरी लाइफ में क्या क्या किया, कहाँ कहाँ गया, उसके ज़िंदगी में कौन कौन सी घटनाएं घटी, अगर मैं देख रही हूँ, उसके साथ कुछ दिन रही हूँ, कुछ महीने रही हूँ, ठीक है, और उसके डेली लाइफ को देखी हूँ कि वो किस तरह का आदमी है, सोच विचार किस तरह रखता है, उसका व्यक्तित्व और पर्सनालिटी यानी कि शख्सियत कैसी है, और कहाँ कहाँ वो गया, क्या क्या किया, जो उसके ज़िंदगी में समस्याएं किस तरह फेस किया, तो इन सारी चीज़ों को देखकर उस इंसान के बारे में जो जो उसकी ज़िंदगी में घटनाएं घटी ना, उसमें से कोई एक घटना को उठाकर और उस इंसान के बारे में लिख दी कि उसके साथ ये ये हुआ था, फिर उसने ये ये किया, और उस लिखे हुए को पढ़कर ये पता चल जाए कि उस इंसान की शख्सियत कैसी है, मतलब वो किस तरह का इंसान है, उसका व्यक्तित्व, पर्सनालिटी कैसा है, किस तरह सोच विचार रखता है, तो उस लिखे हुए को क्या बोला जाएगा? खाका कहा जाएगा, ठीक है। यानी कि खाका में इंसान की ज़िंदगी की रियल की घटना होती है, ज़िंदगी का एक सच्चा पहलू होता है। और खाका लिखने के लिए ज़रूरी होता है कि जिस इंसान के ऊपर आप लोग खाका लिख रहे हो उस इंसान के बारे में आप सब कुछ जानते हो, उस इंसान के साथ आप रहे हो, उस इंसान के साथ आपका कोई ना कोई रिश्ता है, उसके डेली लाइफ के बारे में आप डेली लाइफ के बारे में जानते हो, डेली लाइफ उसका देखे हो, तभी तो उसके ऊपर आप लोग खाका लिखेंगे ना, उसके बारे में बताएंगे। इंसान जन्म से लेकर मृत्यु तक उसके पूरी ज़िंदगी में ढेर सारी घटनाएं घटती हैं, तो खाका में उन सभी घटनाओं को नहीं लिखा जाता है। अगर जन्म से लेकर मृत्यु तक जो कुछ भी घटनाएं घटी, जहाँ जहाँ गया, जो जो किया, अगर उन सभी चीज़ों को लिखा जाए तो एक किताब बन जाएगा। लेकिन खाका में उन सभी घटनाओं को, उन सभी चीज़ों को नहीं लिखा जाता है, बल्कि ज़िंदगी का एक पहलू उठाया जाता है, यानी कि उस इंसान की ज़िंदगी की जो मुख्य घटना है, घटनाएं तो ढेर सारी घटी है, लेकिन जो मुख्य घटनाएं हैं, जो मुख्य इंसिडेंट है, ज़िंदगी का जो एक मुख्य पहलू है, उसको उठाकर लिखकर ये उजागर कर देना, ये जाहिर कर देना कि वो इंसान जो है ना उसकी शख्सियत कैसी है, किस टाइप का वो इंसान है, तो उस लिखे हुए को कहते हैं खाका। ठीक है, ध्यान रहे खाका में ज़िंदगी का एक पहलू होता है। बिल्कुल उसी तरह ये जो चैप्टर है ये भी एक क्या है, खाका है। यानी कि ये भी किसी इंसान के ऊपर खाका लिखा गया होगा, किसी इंसान की ज़िंदगी का एक पहलू उजागर किया गया होगा, है ना, किसी इंसान के बारे में बताया गया होगा। तो कौन है वो इंसान, पढ़िए, नाम से ही क्लियर है, Nazir Ahmad की कहानी। यानी कि ये जो खाका है ये किसके ऊपर लिखा गया है, तो Nazir Ahmad के ऊपर लिखा गया है। और लिखने वाले कौन है, तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। और हाँ, एक और बात ध्यान में रखिएगा, खाका लिखने को कहते हैं खाका निगारी, और जो इंसान खाका लिखता है उसको कहते हैं खाका निगार। यानी कि ये जो खाका है इसके, इसको किसने लिखा है, लिखने वाले कौन है, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। यानी कि इस चैप्टर के, इस खाका के खाका निगार कौन हो गए, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। तो ध्यान में रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछे कि Nazir Ahmad की कहानी नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ कौन है, तो कौन होंगे, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही होंगे, उसको टिक कर देना है। लेकिन क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि Nazir Ahmad की कहानी नाम के खाका के खाका निगार कौन है, तो खाका निगार कौन है, तो भी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही होंगे। तो दोनों तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, ये ध्यान में रखना है। अब देखिए, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग Nazir Ahmad के ऊपर खाका लिखे हैं, इसका मतलब मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का कोई ना कोई रिश्ता है Nazir Ahmad से, रिश्ता था, तभी तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग Nazir Ahmad के बारे में सब कुछ जानते हैं और इनके ऊपर खाका लिखे हैं। कोई ना कोई रिश्ता रहेगा तभी तो इनके रोज़मर्रा की ज़िंदगी को, डेली लाइफ को देखे होंगे मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। अगर मुझे किसी इंसान के ऊपर खाका लिखना है तो मैं अगर उसके साथ रही हूँ, उसके डेली लाइफ को देखी हूँ, तभी तो उसके ऊपर खाका लिखूंगी ना। इसका मतलब मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग भी Nazir Ahmad के डेली लाइफ को देखे होंगे, रोज़मर्रा की ज़िंदगी को देखे होंगे, इनके साथ रहे होंगे, तो कोई ना कोई रिश्ता होगा तभी तो रह रहे होंगे ना। तो क्या रिश्ता है, तो अब मैं बताती हूँ क्या रिश्ता था। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और Nazir Ahmad के बीच टीचर और स्टूडेंट का रिश्ता था। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो Nazir Ahmad के स्टूडेंट थे और Nazir Ahmad मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के उस्ताद यानी कि मौलवी साहब थे, टीचर थे। और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जाते थे Nazir Ahmad के यहाँ पढ़ने के लिए, यानी कि Nazir Ahmad मौलवी साहब के यहाँ पढ़ने के लिए जाते थे और वहीं पर ये डेली लाइफ को, Nazir Ahmad की डेली, उनके स्वभाव और व्यवहार को देखते थे, ठीक है, सोचने और विचारने के तरीके को देखते थे और जो भी मतलब इनका पढ़ाने का तरीका था, ये हर एक चीज़ बताए हैं इस चैप्टर में और इससे उजागर कर दिए हैं मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग कि Nazir Ahmad की शख्सियत कैसी है, ये किस तरह के इंसान हैं।
तो सोचिए, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग आखिर Nazir Ahmad के डेली लाइफ को देखे हैं, तभी तो नज़ीर के, Nazir Ahmad के ऊपर खाका लिखे हैं ना। पढ़ने के लिए जाते थे मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग Nazir Ahmad के यहाँ, मौलवी साहब के यहाँ, और ये अपने टीचर के बारे में ही लिखकर और उनकी शख्सियत को बता दिए हैं। तो इस चैप्टर को मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी, लेकिन सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं मुसन्निफ़ यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोग के बुक में दिया गया है। ध्यान रहे, मुसन्निफ़ के बारे में पढ़ना ज़रूरी होता है। ज़्यादातर क्वेश्चन आप लोगों के मुसन्निफ़ यानी कि राइटर से ही पूछता है। चैप्टर से तो 40%, लेकिन मुसन्निफ़ राइटर से 60% क्वेश्चन पूछता है, इसीलिए मुसन्निफ़ के बारे में सारा डिटेल्स जानना ज़रूरी है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के बारे में सारा डिटेल्स समझ लेते हैं और उसके बाद से मैं इस खाका को एकदम कहानी की तरह आप लोगों को बताऊंगी, एकदम माइंड में फिट हो जाएगा, हंसते खेलते हम लोग पढ़ेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना, ये पहले खाका निगार कहे जाते हैं, यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ही वो इंसान है जिन्होंने पहला खाका लिखा। यानी कि पहला खाका निगार कौन है? तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। क्वेश्चन पूछ देता है और इनफैक्ट पूछा भी था कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह, क्वेश्चन इस तरह से पूछा था कि उर्दू के पहले खाका निगार कौन है। ऑप्शन में दिया था मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, उसको टिक कर देना है बस। उर्दू के पहला खाका निगार कौन है? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। और पहला खाका कौन सा है? तो पहला खाका का नाम ही है Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग उर्दू के पहले खाका निगार जिन्होंने पहला खाका लिखा, और वो खाका जो पहला खाका था उसका नाम क्या था? यही था, Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। यानी कि उन्होंने पहला खाका अपने उस्ताद, अपने टीचर के ऊपर ही लिखा। ठीक है, तो अगर क्वेश्चन पूछे कि उर्दू का पहला खाका कौन है तो ऑप्शन में दिया रहेगा Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, उसको टिक कर देना है। अगर क्वेश्चन पूछे कि उर्दू के पहले खाका निगार कौन है तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग ऑप्शन में दिया रहेगा, उसको टिक कर देना है। यहाँ से दो क्वेश्चन बन गया। अब देखिए एक और क्वेश्चन पूछता है कि उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है। तो उर्दू के पहले नाविल निगार यानी कि नॉवेल लिखने वाले, नाविल को इंग्लिश में कहा जाता है नॉवेल, ठीक है, तो पहले नाविल लिखने वाले इंसान है Nazir Ahmad. तो अगर क्वेश्चन पूछे कि उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है, ऑप्शन में दिया रहेगा Nazir Ahmad, उसको टिक कर देना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है। यहाँ से 3 नंबर मैं आप लोग को बता दी, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार आप लोग के हर साल ये रिपीट होता है क्वेश्चन, तो याद रखना है। या फिर क्वेश्चन यहाँ से घुमा कर भी पूछ देता है कि Nazir Ahmad का ताल्लुक किस सिन्फ से है। ऑप्शन ए में दिया रहेगा अफसाना, बी में दिया रहेगा, बी में दिया रहेगा मजमून, सी में दिया रहेगा नाविल और डी में दिया रहेगा खाका। तो Nazir Ahmad का ताल्लुक किस सिन्फ से है?
तो Nazir Ahmad नाविल लिखते हैं ना, नोवेल लिखते हैं, पहले नाविल निगार है, तो ऑप्शन सी में दिया है नाविल, उसको टिक कर दीजिए। तो इस तरह से मतलब क्वेश्चन घुमा कर पूछ सकता है, या तो पूछेगा उर्दू के पहले नाविल निगार कौन है, तो Nazir Ahmad, नहीं तो क्वेश्चन इस तरह से पूछेगा कि Nazir Ahmad का ताल्लुक किस सिन्फ से है, किस कैटेगरी से है, ऑप्शन में दिया रहेगा नाविल, उसको टिक कर देना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के वालिद यानी कि उनके पिताजी का नाम था मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग। और जब मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश हुई थी तो अभी ये दस ही रोज़ के थे, यानी कि इनके पैदा हुए अभी दस ही दिन हुआ था, तभी इनकी माँ का इंतकाल हो गया। जब माँ का इंतकाल हो गया तो इनकी बेवा फूफी, याद रखिएगा, हुस्न जहाँ बेगम, उनकी परवरिश की। तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग दस रोज़ के थे तभी उनकी वालिदा माँ का इंतकाल हो गया था। तो उनकी बेवा फूफी का क्या नाम है, हुस्न जहाँ बेगम। क्वेश्चन पूछ सकता है, इसीलिए मैं लिख दी हूँ, याद रखिएगा, हुस्न जहाँ बेगम उनकी परवरिश की। और उसके बाद से आगे देखिए, फ़रहत के जद अमजद मिर्ज़ा अफजल बेग बदख्शां से तर्क वतन करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए। यहाँ से भी क्वेश्चन उठाता है। फ़रहत के जद अमजद, जद अमजद कहते हैं दादा परदादा को, तो फ़रहत के जद अमजद यानी कि आप बोल सकते हैं परदादा, जिनका नाम था मिर्ज़ा अफजल बेग, याद रखिएगा। तो फ़रहत के जद अमजद जो है मिर्ज़ा अफजल बेग, वो बदख्शां से तर्क वतन करके, यानी कि बदख्शां को छोड़ करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए थे, यानी कि भारत में आए थे। और भारत में आकर फ़ौज में मुलाजिम हो गए, यानी कि फ़ौज में इनको जॉब मिल गई। तो यहाँ से क्वेश्चन इस तरह से पूछता है कि फ़रहत के जद अमजद जो बदख्शां से तर्क वतन करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आए थे, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम क्या था? मिर्ज़ा अफजल बेग। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के जद अमजद मिर्ज़ा अफजल बेग बदख्शां से तर्क वतन करके किसके ज़माने में हिंदुस्तान आए? तो किसके ज़माने में? तो शाह आलम सानी के ज़माने में। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोग को बताते चल रही हूँ। अब आप लोग को क्या करना है, जो जो मैं आप लोगों को बताते चल रही हूँ कि हाँ यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछता है, उसको ध्यान में रखते हुए आप लोगों को समझते और याद करते चलना है। देखिए जिस तरह मैं कहती हूँ ना, अगर आप लोग उस तरह करेंगे तो आप लोगों को उर्दू में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड आने से कोई नहीं रोक सकता। बस मैं आप लोगों को जैसे बोलती हूँ उस तरह करना है। तो जो जो पॉइंट मैं आप लोगों को बताते चल रही हूँ कि यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, उसको तुरंत याद कर लीजिए, माइंड में उसको तुरंत सेट कर लीजिए कि हाँ यहाँ से बिल्कुल सही बात है, यहाँ से पूछेगा और हंड्रेड परसेंट पूछेगा। जो मैं बोलती हूँ ना वही होता है। अभी हाल ही में ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम हुआ, जितना भी क्वेश्चन मैं कराई थी सारा क्वेश्चन पूछा था, बल्ले बल्ले था सभी 12th class वाले स्टूडेंट का। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं अपनी तारीफ़ कर रही हूँ, मतलब जितना भी क्वेश्चन कराई थी सारा आया था, तो ये खुशी की बात है ना। गेस भी एक तरह से तगड़ा होना चाहिए और जितना भी मैं गेस क्वेश्चन कराई थी सारा क्वेश्चन आया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, पैदाइश की बात कर लेते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश हुई थी अगस्त अट्ठारह सौ पचासी को दिल्ली के चूड़ी वालान मोहल्ले में।
पैदाइश कब हुई थी? तो अगस्त 1885 को दिल्ली के चूड़ीवालान मोहल्ले में, लेकिन तज़किरा नवीसों के मुताबिक उनकी पैदाइश सितंबर 1883 में हुई। तो सही कौन सा है? सही यही वाला है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग खुद कहते हैं कि मेरी पैदाइश जो है ना अगस्त 1885 को दिल्ली के चूड़ीवालान में, दिल्ली के चूड़ीवालान मोहल्ला में हुई थी। तो आप लोगों को अगर क्वेश्चन पूछे कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश कब हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा 1885, तो आप लोगों को क्या करना है, 1885 ही टिक करना है। लेकिन अगर क्वेश्चन इस तरह से पूछे कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की पैदाइश तज़किरा नवेसों के मुताबिक कब हुई, तब आप लोगों को लगाना है 1883, सितंबर 1883। समझ गए? आगे बढ़ते हैं। फ़रहत के दादा जो थे मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि फ़रहत के दादा का नाम क्या था, तो मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग की माली हालत अच्छी नहीं थी। मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग जो फ़रहत के दादा थे उनकी माली हालत अच्छी नहीं थी, आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, पैसे की कमी थी। और अठारह सौ सत्तावन के इनकलाब के बाद हुआ ये कि उनका ख़ानदान जो है ना हिजरत करके हैदराबाद चला गया। माली हालत अच्छी भी नहीं थी और उसी में क्या हो गया, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई, आप लोग जानते ही होंगे, हिस्ट्री पढ़े होंगे। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद उनका ख़ानदान जो है ना हिजरत करके यानी कि माइग्रेशन करके कहाँ चला गया, तो हैदराबाद चला गया। और मौलवी कमरुद्दीन से कलाम पाक पढ़े। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो कमरुद्दीन से, याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है वो किससे कलाम पाक पढ़े थे, कुरान शरीफ पढ़े थे, तो वो थे मौलवी Qamaruddin. Government high school Kashmiri Darwaza Delhi से इन्होंने एंट्रेंस का इम्तहान पास किया। 1901 में हिंदू कॉलेज में दाखिला लिया यानी कि एडमिशन लिए, और 1903 में इंटरमीडिएट का सिंध हासिल। 1903 में ये क्या कर लिए, इंटर पास कर लिए, आईएससी किए, इंटरमीडिएट आप बोल सकते हैं। ये नहीं दिया गया है कि कौन से सब्जेक्ट से, सिर्फ दिया गया 1903 में इन्होंने इंटरमीडिएट पास कर लिया। और तालीमी ज़िंदगी के दौरान खेलों में इनका बहुत ज़्यादा दिलचस्पी था, जैसे कि क्रिकेट हो गया, टेनिस हो गया, शतरंज हो गया वगैरह वगैरह। आगे देखिए, फ़रहतुल्लाह बेग तलाश मुआश के सिलसिले में हैदराबाद आए। लो, ये क्वेश्चन जो है ना अभी 12th class का फाइनल एग्जाम हुआ, इसी में पूछ दिया था। किस तरह से क्वेश्चन पूछा था कि फ़रहतुल्लाह बेग तलाश मुआश के सिलसिले में कहाँ आए, ऑप्शन में दिया था हैदराबाद। जो विद्यार्थी पढ़े होंगे उनको तो पता होगा, वो हैदराबाद टिक करके आए होंगे। लेकिन अब आप लोग का एग्ज़ाम होगा तो अगर आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग क्या टिक कर कर आएंगे, हैदराबाद। हैदराबाद आप लोग को लगा कर आना है। फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो तलाश मुआश के सिलसिले में यानी कि नौकरी की तलाश में, भाई इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, पैसे की कमी थी, तो ये नौकरी की तलाश में कहाँ आए थे, हैदराबाद आए थे। और हैदराबाद के एक स्कूल में अंग्रेज़ी के मुअल्लिम बनाए गए, इनको जॉब मिल गया मुअल्लिम का, अंग्रेज़ी के मुअल्लिम बने। ठीक है, 1910 में जुडिशियल इम्तहान पास किए और 1939 में हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बने। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। 1939 में मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग हाई कोर्ट के क्या बने, ऑप्शन में दिया था Inspecting officer, inspecting अफसर, इंस्पेक्टिंग अफसर याद रखिएगा। उन्नीस सौ उनतालीस में हाई कोर्ट के ये इंस्पेक्टिंग अफसर बने और उन्नीस सौ बयालीस में उसी ओहदे से सबकदोश हुए। हाँ, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ सकता है घुमाकर कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो हाई कोर्ट के किस ओहदे से सबकदोश हुए, तो किस ओहदे से सबकदोश यानी कि रिटायर हुए, तो इंस्पेक्टिंग अफसर के पोस्ट से ही रिटायर हुए थे। यानी कि उन्नीस सौ उनतालीस में इनको जॉब मिल गया इंस्पेक्टिंग अफसर का। उन्नीस सौ उनतालीस में ये हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बन गए और उन्नीस सौ बयालीस में इसी जॉब, इसी ओहदे से, इसी पोस्ट से ये रिटायर भी हो गए उन्नीस सौ बयालीस में। तो याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछे कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग किस ओहदे से रिटायर हुए, सबकदोश हुए, तो इंस्पेक्टिंग अफसर ऑप्शन में दिया रहेगा, आराम से टिक कर देना है, धीरे से टिक करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फ़रहत की शादी अगस्त उन्नीस सौ आठ में हुई थी। किससे? तो चचा साजिद बेग की लड़की नसीमा सुल्ताना से। लेकिन उनकी बीवी का इंतकाल हो गया, नसीमा सुल्ताना जी का इंतकाल हो गया। तो हुआ ये कि दूसरा निकाह हुआ उनकी पहली बीवी यानी कि नसीमा सुल्ताना की बहन से, हमीदा सुल्ताना जिनका नाम था। ठीक है, तो यहाँ तक I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अभी भी कुछ डिटेल्स है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के बारे में जानना। चलिए मैं बोर्ड मिटाकर आगे और भी ढेर सारा जो डिटेल्स दिया गया है उसको मैं लिख कर और समझा देती हूँ और फिर हम लोग चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। सबसे पहले तो आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले ही, क्योंकि मैं लिखूंगी तो रफ टाइप का दिखेगा। ले लिया, I hope आप लोग ले लिए होंगे। चलिए आगे फटाफट समझते हैं हम लोग। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना वो मज़ामीन भी लिखे, यानी कि मजमून निबंध भी लिखे, शायरी भी की, लेकिन उनकी शोहरत की असली वजह उनके बेमिसाल खाके डॉक्टर Nazir Ahmad ki kahani kuch meri kuch unki zubani पर मुनहसर है। यानी कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग मजमून निबंध भी लिखे, शेर व शायरी भी किए, लेकिन इनको सबसे ज़्यादा शोहरत मिली खाका लिखने की वजह से, जिसका नाम था डॉक्टर Nazir Ahmad ki kahani kuch meri kuch unki zubani। ये खाका बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ, बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ। उसके साथ साथ मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग भी बहुत ज़्यादा मशहूर हुए, मतलब इनको सबसे ज़्यादा शोहरत मिली ये खाका लिखने की वजह से। और ये जो खाका है यह पहली बार जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस को रिसाला उर्दू से शाये हुआ। यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का लिखा हुआ खाका डॉक्टर Nazir Ahmad ki kahani kuch meri kuch unki zubani, ये कब शाये हुआ, यानी कि कब प्रकाशित हुआ? तो ऑप्शन में दिया रहेगा जुलाई उन्नीस सौ सत्ताईस। लेकिन इस बार जो अभी हाल ही में ट्वेल्थ क्लास का फाइनल एग्ज़ाम हुआ, बोर्ड एग्ज़ाम, उसमें क्वेश्चन खखोर कर पूछा था। क्वेश्चन पूछा था कि जो खाका है डॉक्टर Nazir Ahmad ki kahani kuch meri kuch unki zubani, इसको किस रिसाला से प्रकाशित किया गया? रिसाला यानी कि पत्रिका। ऑप्शन में दिया था उर्दू, तो जो स्टूडेंट पढ़े होंगे उनको पता होगा और वो लगा कर भी आए होंगे उर्दू। पत्रिका का नाम था उर्दू। उर्दू नाम के पत्रिका से शाये हुआ, प्रकाशित हुआ ये डॉक्टर Nazir Ahmad की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी नाम का खाका, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, जरा तसनीफ़ की बात कर लेते हैं, यानी कि क्रिएशन। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग क्या क्या लिखे। क्रिएशन का मतलब क्या, क्या क्या वो क्रिएट किए, क्या क्या लिखे। तो दिल्ली का एक यादगार मुशायरा इनका ही लिखा हुआ है। फूलों वालों की सैर, दीवाने यकीन, दीवाने नज़ीर, मेरी दास्तान, मेरी शायरी, ये सब किसका तसनीफ़ है? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का। ये सारा चीज़ मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के द्वारा लिखा गया है। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, स्टार्टिंग का एक दो, एक और दो, ये दो ठो याद कर लेते हैं और लास्ट का ये एक दो याद कर लेते हैं, बीच वाला छोड़ देते हैं। लेकिन जो बिहार बोर्ड वाला है ना, वो भी बहुत ज़्यादा चालाक है, वो स्टार्टिंग का और लास्ट का छोड़कर बीच वाला में से पूछा था। क्वेश्चन पूछा था कि दीवान यकीन किसकी तसनीफ़ है? सही जवाब मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। तो देखिए किस तरह किस तरह से घुमा कर क्वेश्चन पूछा जाता है, ये मैं आप लोगों को बताते चल रही हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। दीवान यकीन किसके द्वारा लिखा गया है? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, इन्हीं की तसनीफ़ है। अगर क्वेश्चन पूछे तो आप लोगों को एकदम सही टिक करके आना है। आगे बढ़ते हैं, एक इनका मज़ामीन भी है, मतलब मजमून भी लिखे थे ना, निबंध, तो उसका, उस निबंध का नाम था मज़ामीन फ़रहत, याद रखिएगा। तो ये सारा किसकी तसनीफ़ है? मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की। अब चलिए मैं आप लोगों को ये पूरा चैप्टर समझा देती हूँ। ये है तो एक खाका, ये चैप्टर है एक खाका, लेकिन हम इसको एक कहानी की तरह समझेंगे, एकदम हंसते खेलते हुए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो खाका है यानी कि ये जो कहानी है, इसमें सबसे पहले किरदार से रूबरू करा देती हूँ मैं। कितने किरदार हैं इसमें? तीन लोग हैं। एक है डिप्टी Nazir Ahmad. डिप्टी Nazir Ahmad तो रहेंगे ना, क्योंकि इन्हीं पर, इन्हीं के ऊपर ये खाका लिखा गया है। डिप्टी Nazir Ahmad है जो कि मौलवी साहब रहते हैं, और एक है मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग, खुद राइटर इसमें है, क्योंकि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग डिप्टी Nazir Ahmad के स्टूडेंट रहते हैं ना, विद्यार्थी रहते हैं, तो जाते हैं इन्हीं के घर पढ़ने के लिए ना, तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह खुद हैं, ठीक है। और उसके बाद से एक है मियादानी, जो कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के दोस्त रहते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी ये दोनों जन एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं, एकदम पक्का वाला दोस्त। और यही दोनों जन जाते हैं डिप्टी Nazir Ahmad यानी कि मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए। अब मैं डिप्टी Nazir Ahmad को डिप्टी Nazir Ahmad नहीं बल्कि इनको मौलवी साहब ही बुलाऊंगी, ठीक है। उसके बाद से है मिस्टर रज़ा। मिस्टर रज़ा कौन है? देखिए मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी एक दूसरे के जिगरी दोस्त रहते हैं ना, ये दोनों जन एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं जिसका नाम रहता है हिंदू कॉलेज, यानी कि ये दोनों जन हिंदू कॉलेज में पढ़ने के लिए जाते थे। तो हिंदू कॉलेज का ही इनका एक क्लासमेट था, क्लास साथी था, जिसका नाम था मिस्टर रज़ा, तो वो भी इस खाका में शामिल है। अब चलिए मैं आप लोगों को कहानी बताती हूँ। सारा कैरेक्टर समझ में आ गया। तीन लोग हैं, डिप्टी Nazir Ahmad मौलवी साहब बने हैं, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी ये दोनों जन स्टूडेंट बनकर जाते हैं मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए, और मिस्टर रज़ा भी बाद में स्टूडेंट बनकर जाते हैं। सारा चलिए अब मैं आप लोगों को कहानी बताती हूँ। देखिए मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी दोनों जन साढ़े ग्यारह बजे मदरसा से पढ़कर लौटे, खाना वाना खाए और तैयार होकर अपना सबक वगैरह याद किए, होमवर्क बनाए, और उसके बाद से एक बजे अपने घर से निकल पड़े। कहाँ? तो डिप्टी Nazir Ahmad के घर पढ़ाई करने के लिए इनको जाना था मौलवी साहब के यहाँ। तो ये एक बजे अपने घर से निकल गए। अभी दोनों जन एक ही साथ जाते थे, पक्के दोस्त थे, तो जो भी काम करते थे एक ही साथ करते थे। तो ये दोनों जन अपने घर से खाना पीना खाकर होमवर्क वगैरह बनाकर एक बजे निकल गए डिप्टी Nazir Ahmad के घर जाने के लिए। उनको पढ़ाई करना था और अभी डेढ़ बजने में पाँच मिनट कम था तो मौलवी साहब के घर जा टपके। टपकना का मतलब होता है जा पहुँचे। तो ये दोनों जन जो है ना, डेढ़ बजने में पाँच मिनट कम था तो मौलवी साहब के घर जा टपके और वहाँ पर जाने के बाद देखे कि दरवाज़ा बंद है। तो दरवाज़ा बंद था लेकिन कुंडी नहीं मारा हुआ था, सिर्फ खड़ा किया गया था। तो दरवाज़ा खोले और अंदर एंटर किए तो आंगन में एक दाई थी और उसके बाद से फिर अंदर जाकर देखे तो मौलवी साहब अंदर कमरे में बैठे हुए थे। ऐसे झांक कर देखा जाता है ना चोरों की तरह, उसी तरह दोनों जन झांक कर देखे तो मौलवी साहब अंदर बैठे हुए थे। आवाज़ सुनकर मौलवी साहब बोले कि कौन है? तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि मैं और मियादानी मौलवी साहब। तो मौलवी साहब बोले कि अच्छा तुम दोनों हो, चलो आ जाओ अंदर आ जाओ। तो फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी दोनों अंदर चले गए पढ़ने के लिए। अब देखिए मौलवी साहब के पढ़ाने का तरीका ये था कि वो जो चारपाई रहता है ना, आप बोल सकते हैं पलंग, बेड, तो उस पर बैठा कर पढ़ाते थे। खुद भी बैठते थे उसी पर, अपने शागिर्दों यानी कि स्टूडेंट को भी उसी पर बैठाते थे और पढ़ाते थे। तो बैठा दिए, उसके बाद से बोले कि अच्छा तो लाओ अपना अपना सबक सुनाओ। तो दोनों जन पढ़े लो। अब देखिए पढ़ने के दौरान मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग की गलती क्या थी कि ये एराब की गलती बहुत ज़्यादा करते थे। याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग पढ़ने के दौरान किस तरह की गलती किया करते थे। तो एराब की गलती, एराब की गलती मतलब ज़बर ज़ेर पेश वगैरह में गलती करते थे। कभी ज़बर को ज़ेर, कभी ज़ेर को पेश, कभी पेश को तशदीद, इस तरह पढ़ दिया करते थे। तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग पढ़ने के दौरान, सबक पढ़ने के दौरान एराब की गलती करते थे। और मियादानी कौन सी गलती करते थे? तो ये शेर को नस्र की तरह पढ़ देते थे। शेर को शेर व शायरी के अंदाज़ में पढ़ा जाता है ना, लेकिन ये शेर को नस्र यानी कि आम बोलचाल की तरह पढ़ देते थे। तो ये इनसे गलती होती थी। पहला मतलब ये लोग पढ़े लो, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग मियादानी दोनों जन एक साथ पढ़े लो। और उसके बाद से मौलवी साहब के पास पढ़कर जब फिर अगले दिन ये लोग गए हिंदू कॉलेज में पढ़ने के लिए, तो हिंदू कॉलेज में जाकर अपने मौलवी साहब डिप्टी Nazir Ahmad की बहुत ज़्यादा तारीफ़ के पुल बांधे। लंबा चौड़ा नहीं हाँका जाता है, मेरे मौलवी साहब ऐसे पढ़ाते हैं, बहुत अच्छे पढ़ाते हैं, ये वो this that blah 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 blah, बहुत ज़्यादा तारीफ़ कर दिए हिंदू कॉलेज में। और हिंदू कॉलेज का ही क्लास साथी था मिस्टर रज़ा, वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो गया, मोटिवेट हो गया कि भाई सच में मौलवी साहब बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। तो अपने मौलवी साहब मतलब ये जो मिस्टर रज़ा है ना, वो फ़रहतुल्लाह बेग से बोला कि अच्छा तो क्या करो, तुम अपने मौलवी साहब से पूछ कर आना कि मैं भी पढ़ना चाहता हूँ, क्या मैं उनके पास आकर पढ़ सकता हूँ? तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि अच्छा कोई बात नहीं है, तुम अभी चल चलो, मौलवी साहब तुमको पढ़ा देंगे, अभी भी चलोगे ना तो पढ़ा देंगे, पूछने की ज़रूरत ही क्या है। तो मिस्टर रज़ा बोला कि नहीं नहीं पूछ लेना, मौलवी साहब जब बोलेंगे कि हाँ आ जाना तभी मैं जाऊंगा उनके पास पढ़ने के लिए। तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले अच्छा कोई बात नहीं है, मैं जाऊंगा ना पढ़ने के लिए तो पूछ लूँगा, वैसे तुम चलते तो भी मौलवी साहब गुस्सा नहीं होते, वो पढ़ा देते तुमको। तो अगले दिन फिर से फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी दोनों जन गए मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए। और फिर जब फ़रहतुल्लाह बेग पूछे मौलवी साहब से कि मौलवी साहब एक हम लोग का हिंदू कॉलेज का क्लासमेट है मिस्टर रज़ा, वो भी आपके पास पढ़ना चाहता है, क्या वो आपके पास आ सकता है? तो मौलवी साहब बोले कि क्यों नहीं लेकर आ गए, तुमको लेकर आ ही जाना चाहिए साथ में, पूछने की क्या ज़रूरत थी। तो फ़रहतुल्लाह बेग बोले कि मैं तो उससे पूछ मैं तो मैं तो उससे बोल ही रहा था कि चल चलो, पूछने की ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन वो बोला कि नहीं मौलवी साहब से पूछ लेना, कहीं वो गुस्सा हो गए तो इसीलिए मैं आपसे पूछ लिया। तो मौलवी साहब बोले कि अच्छा, बड़ा शरीफ लगता है वो लड़का, वो बच्चा, ज़रा उसको कल लेकर आना तो देखते हैं कि वो किस चीज़ की गलती करता है। तुम तो एराब की गलती करते हो और तुम तो शेर को नसर की तरह पढ़ते हो, ज़रा वो जनाब को देखते हैं वो कौन सी गलती करते हैं। तो अगले दिन जो है अब फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी के साथ साथ कौन जाते हैं, मिस्टर रज़ा भी मौलवी साहब के घर पढ़ाई करने के लिए जाते हैं। कोई बात नहीं है, तीनों जन पहुंचते हैं। पहुंच जाने के बाद ये ना तो मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग अपना किताब देते हैं पढ़ने के लिए, ना ही मियाँ दानी, चुपचाप बैठे रहते हैं लोग, और ना ही मिस्टर रज़ा, क्योंकि भाजा लगा हुआ था ना। जब फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँ दानी दोनों जन एक साथ पढ़ने के लिए जाते थे तो ये लोग भाजा लगाकर, भाजा मतलब समझते हैं ना, बंटवारा कर देना कि एक दिन मैं किताब दूंगा मौलवी साहब को पढ़ाने के लिए तो अगला दिन तुम देना, फिर अगला दिन मैं दूंगा तो फिर उसके अगले दिन तुम देना। इस तरह एक दूसरे को से ये भाजा लगा कर रखते थे। जिस तरह दो बहुओं में नहीं पड़ता है ना, झगड़ा होते रहता है, तो वो लोग भाजा लगा लेती है लोग कि सुबह में तुम बना, शाम को मैं बनाऊंगी, झाड़ू तुम मारना, बर्तन मैं धोऊंगी, बर्तन मैं मांजूंगी। बिल्कुल उसी तरह ये दोनों जन भी एक दूसरे से डिस्कस कर लिए थे कि पहला दिन अगर मैं किताब दूंगा तो अगले दिन तुम देना, फिर अगले दिन मैं दूंगा, फिर अगले दिन तुम देना। अब यहाँ पर दो लोगों के बजाय तीन लोग हो गए थे, एक एक्स्ट्रा आ गया था मिस्टर रज़ा। तो तीनों चुपचाप बैठे थे, कोई नहीं दे रहा था किताब। तो मौलवी साहब खुद ही बोले कि चलो भाई मिस्टर रज़ा, तुम नए आए हो, अपना ज़रा किताब लाओ और ज़रा पढ़ कर सुनाओ, तुम किस चीज़ की गलती करते हो ज़रा देखें। तो मौलवी साहब जो है एक शायर हैं जिनका नाम है मुतनब्बी। देखिए इसको बहुत सारे लोग मुतनब्बा पढ़ते हैं, बहुत सारे लोग इसको मुतनब्बी पढ़ते हैं, लेकिन आप इसको मुतनब्बी ही पढ़िएगा, ठीक है। तो मुतनब्बी की शेर दिए पढ़ने के लिए मिस्टर रज़ा को मौलवी साहब। मौलवी साहब बोले कि ये लो, ये शेर पढ़ो। वो शेर किसका लिखा हुआ था? मुतनब्बी। देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ देता है कि मौलवी साहब यानी कि डिप्टी Nazir Ahmad मिस्टर रज़ा को जो शेर पढ़ने के लिए दिए थे वो शेर किसका लिखा हुआ था? तो मुतनब्बी, मुतनब्बी याद रखिएगा, ऑप्शन में दिया रहेगा मुतनब्बी, उसको टिक कर देना है। तो मुतनब्बी की शेर पढ़ने के लिए दिए मौलवी साहब मिस्टर रज़ा को। और मिस्टर रज़ा अब ये किस चीज़ की गलती किए? तो देखिए सुनिए ध्यान से, मिस्टर रज़ा एराब की गलती तो नहीं की है, मतलब ज़बर ज़ेर पेश इनका ठीक था, अच्छे से पढ़ रहे थे, लेकिन शेर को नस्र की तरह पढ़ने में ये मियाँ दानी को भी पीछे छोड़ दिए। यानी कि मिस्टर रज़ा उस शेर को इतने बकवास तरीके से पढ़े ना कि मौलवी साहब तो शॉक्ड हो गए। सबसे पहले दो चार मिनट मौलवी साहब शॉक्ड होकर सुनते रहे और फिर थोड़े देर के बाद मौलवी साहब मिस्टर रज़ा से बोले कि देखो भाई मिस्टर रज़ा, मैं तुमको एक सलाह देना चाहता हूँ, मानोगे? तो मिस्टर रज़ा तो नए शागिर्द थे, नए स्टूडेंट, सर झुकाए बोले कि जी मौलवी साहब बताइए। तो मौलवी साहब बोले कि देखो वादे से मुकर ना जाना, मैं जो कहूँगा वो मानोगे ना? तो मिस्टर रज़ा बोले कि जी मौलवी साहब बोलिए ना, क्या बात है? तो मौलवी साहब बोले कि कल से तुम मेरे यहाँ पढ़ने मत आना। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मेरे यहाँ पढ़ने ही नहीं आना, मेरे यहाँ पढ़ने आना, लेकिन सबसे पहले तुम जाओ काली जान के यहाँ। काली जान थी जो कि उर्दू पढ़ाती थी, उर्दू की बेसिक क्लास। तो वो बोले कि पहले जाओ तुम काली जान के यहाँ उर्दू की बेसिक क्लास लो, जब तुम्हारा उर्दू का बेसिक मजबूत हो जाएगा ना तब मेरे पास यहाँ पढ़ने आना। मुझको क्या पता था कि मुतनब्बी की इतनी अच्छी खासी शेर को इन बताशों की गली में, डिप्टी Nazir Ahmad के कमरे में, इन चार दीवारियों के बीच में बैठकर मिस्टर रज़ा इस तरह गला घोट देंगे। मुझे तो मुतनब्बी की इतनी अच्छी खासी शेर के गले के ऊपर छुरी चलते हुए देखा नहीं जाता है। तुम एक काम करो, तुम कल से मत आना। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम आना ही मत, जाकर सबसे पहले उर्दू की बेसिक क्लास लो। मुझे इस तरह शेर का गला घोटते हुए देखा नहीं जा रहा है। मतलब मौलवी साहब बहुत ही ज़्यादा मजाक उड़ा दिए मिस्टर रज़ा की। और उसके बाद से अगले दिन तो मिस्टर रज़ा ऐसे फरार हुए कि दोबारा वापस नहीं आए मौलवी साहब के यहाँ पढ़ने के लिए। और उसके बाद से क्या हुआ, फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी यही दोनों जन जाते थे मौलवी साहब के पास पढ़ने के लिए और इसी तरह हर रोज़ पढ़ाई करते थे। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी दोनों जन इतना ज़्यादा गलती कर दिए पढ़ने के दौरान कि मौलवी साहब गुस्सा हो गए थे। मतलब फ़रहतुल्लाह बेग एराब की गलती बहुत ज़्यादा कर दी है और मियाँदानी भी शेर को नसर की तरह पढ़ने में पीछे नहीं हटे, ये भी बहुत ज़्यादा गलती कर दिए। दोनों उस दिन बहुत ज़्यादा गलती कर दिए थे। तो मौलवी साहब का गुस्सा जो है ना एक से एक डिग्री से ऊपर चला गया था। अब मौलवी साहब क्या किए, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग और मियाँदानी दोनों जन के किताब को उठाकर यूं फेंके कि जाकर आंगन में गिर गया। और मौलवी साहब गुस्से में आकर बोले कि निकल जाओ मेरे घर से, कल से तुम मेरे पास पढ़ने के लिए नहीं आना, अब मैं तुम लोगों को नहीं पढ़ाऊंगा, निकल जाओ जल्दी यहाँ से। इतना ज़्यादा गुस्से में देखकर ये दोनों शॉक्ड हो गए थे। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग मियाँदानी का मुंह देख रहे थे और मियाँदानी मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का। अब मामला सीरियस हो रहा था। मियाँदानी सोचे कि मौलवी साहब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए हैं, अब हमें निकल ही लेना चाहिए। खड़ा हुए मियाँदानी खड़ा हो रहे थे जाने के लिए घर, लेकिन मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग जो है ना मियाँदानी का हाथ पकड़कर खींचकर बैठा दिए, बोले कि बैठो, हम लोग यहाँ पर पढ़ने के लिए आए हैं ना, पढ़ ही कर जाएंगे, देखना मौलवी साहब पढ़ाएंगे, तुम चुपचाप बैठो ना। दोनों चुपचाप बैठे रहे। मौलवी साहब देख रहे थे कि इन लोगों को मैं बोला घर से निकलने के लिए, लेकिन फिर भी यहाँ पर बैठा है, बड़ा बेशरम है दोनों।
ठीक है, मौलवी साहब बोले कि निकलते हो यहाँ से कि मैं तुम लोगों को धक्के मार कर बाहर निकलवाऊँ, निकलो यहाँ से। तो फरहतुल्लाह बेग बोले मौलवी साहब से कि देखिए मौलवी साहब, हम आपके यहाँ पढ़ने के लिए आए हैं, आपको हमें पढ़ाना ही होगा, हम लोग बिना पढ़े यहाँ से नहीं जाएंगे और तब तक नहीं जाएंगे जब तक आप हमें धक्के मारकर बाहर नहीं निकलवा देते, और अगर आप हमें धक्के मारकर बाहर भी निकलवा देते हैं ना तो हम लोग वापस आ जाएंगे, लेकिन आपसे पढ़कर ही जाएंगे। अब ये बेहयाई देखकर जो है ना मौलवी साहब का गुस्सा जो है थोड़ा सा शांत हुआ, थोड़ा ठंडा हुए मौलवी साहब और बोले कि देखो मेरा तबीयत जो है ना बहुत ख़राब है, तुम आज एक काम करो, आज तुम चले जाओ, कल वापस आ जाना, मैं कल पढ़ा दूंगा। इस तरह बात सुनकर फिर मियाँ दानी सोचे कि तो, तो चलो अब चला जाए, लेकिन फिर फरहतुल्लाह बेग मियाँ दानी का हाथ पकड़कर खींच कर बैठाए, बोले कि बैठो ना, रुको, मौलवी साहब पढ़ाएंगे। मिर्ज़ा फरहतुल्लाह बेग बोले मौलवी साहब से कि देखिए मौलवी साहब, हम लोगों को पढ़ना है तो हम लोग पढ़ेंगे तो आज ही पढ़ेंगे, आज ही पढ़ेंगे मतलब अभी पढ़ेंगे, आपको पढ़ाना है तो पढ़ाइए, वरना हम लोग यहाँ से टलने वाले नहीं हैं, यहाँ से जाएंगे नहीं, हम लोग आपसे पढ़ के ही जाएंगे किसी भी हाल में। लास्ट में मौलवी साहब को हार मानना पड़ा और आखिर फरहतुल्लाह बेग जीत गए। और मौलवी साहब बोले कि चलो मैं हार गया, मैं हार गया, तुम ही लोग जीते, खुदा तुम जैसे शागिर्दों को खुश रखे। मतलब तुम लोग शागिर्द क्या, उस्तादों के भी उस्ताद निकले। जाओ आंगन में से किताब लेकर आओ और लाओ अपना सबक सुनाओ, लाओ मैं तुम लोगों को पढ़ाऊँ और जल्दी पढ़कर मेरा पंड छोड़ो, मेरा पीछा छोड़ो, ठीक है। और इस तरह जो है ना फिर से मौलवी साहब इन दोनों जन को पढ़ाने लगे। और कई दिन बीता, तब बाद में मौलवी साहब बताए थे कि उस दिन मैं तुम लोगों का टेस्ट ले रहा था कि मेरे डांटने पर तुम लोग पतली गली से निकल ले रहे हो कि मुझसे तुम पढ़ाई कर रहे हो। क्योंकि जो बदशौक स्टूडेंट होते हैं ना, जिनको पढ़ने में कोई भी दिलचस्पी नहीं रहती, पढ़ने का शौक़ ही नहीं रहता, वो टीचर के एक डांट पर पतली गली से निकल लेते हैं। लेकिन जिस शागिर्द के अंदर पढ़ने का शौक़ रहता है, जो दिल से चाहता है कि पढ़े, पढ़ने में दिलचस्पी रखता है, वो शागिर्द, वो स्टूडेंट अपने टीचर का लाख भला बुरा सुनता है, लेकिन अपने टीचर से नॉलेज गेन करके, अपने टीचर से पढ़ाई करके ही वापस लौटता है, अपने टीचर की रिस्पेक्ट करता है। और इसीलिए मैं उस दिन मैं तुम दोनों से क्या कर रहा था, टेस्ट ले रहा था। खुदा तुम जैसे शागिर्दों को महफूज रखे और तुम जैसे शागिर्द सभी टीचर को नसीब हो। और इस तरह दुआएं देते हुए मौलवी साहब जो है यहीं पर मतलब दुआएं देते हुए ही इस चैप्टर को ख़त्म कर दिया गया है, इस खाका को ख़त्म कर दिया गया है। और यहीं पर हो जाता है आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट। लेकिन इस खाका को पढ़ लेने के बाद आप लोग को क्या पता चला, डिप्टी Nazir Ahmad की शख्सियत पता चली ना कि डिप्टी Nazir Ahmad ज़ुबान के पक्के इंसान थे, जो एक बार बोल देते थे वही करते थे। पढ़ाने का तरीका भी आप लोग को पता चल गया, वो चौकी पर आप बोल सकते हैं पलंग पर बैठाकर खुद भी उसी पर बैठते थे, अपने शागिर्दों को भी उसी पर बैठाकर और पढ़ाते थे। तो ये डिप्टी Nazir Ahmad की शख्सियत के बारे में इसमें बता दिया गया है, मतलब उजागर कर दिया गया है कि डिप्टी नज़ीर किस तरह के, इनकी शख्सियत कैसी है। और पूरी कहानी, पूरा चैप्टर मैं आप लोग को कंप्लीट बता दी। और लास्ट में आप लोगों को सीख क्या मिला? सीख यही मिला कि चाहे टीचर आप लोगों को कितना भी डांट दे, कितना भी बोल दे, कितना भी पीट दे, लेकिन आपको अपने टीचर का हमेशा रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि आप अपने टीचर से नॉलेज गेन करते हो, उससे सीखते हो, और जिससे सीखा जाता है वही आपका गुरु होता है। तो इसीलिए हमेशा अपने टीचर का सम्मान करो, रिस्पेक्ट करो, और हमेशा ये नहीं कि टीचर बोल दिया पीट दिया तो मुंह फुला ले। बहुत सारे स्टूडेंट को देखो, पीट कोई मतलब टीचर जो है पीट दिया तो मुंह फुला लेता है। बहुत सारे स्टूडेंट है अपने पापा से जाकर बोलता है पापा हमको वो मास्टर जी पीट दिए। पापा जो है कंप्लेन करते हैं कि आप हमारे बेटे को क्यों पीटे। इस तरह का बहुत ज़्यादा केस होता है, मतलब उस तरह का स्टूडेंट जो है ना, स्टूडेंट कहलाने के लायक नहीं होता है। तो चलिए यहाँ पर I hope आप लोगों को पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। फरहतुल्ला बेग के बारे में सारा डिटेल्स बता दी। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।